So hello students, vocab के एक बिल्कुल नए सेशन में आपका मोस्ट welcome है। You guys know हमारे one word substitution का सीरीज चल रही है। इस वीक हमने टू सेशंस इसके ऑलरेडी कंडक्ट कर लिए हैं और ये फॉलो अप सेशन है हमारे लास्ट सेशन का। इसमें भी हम क्या करेंगे, one word substitution ही, जिसमें हम हमारे पास कुछ ट्वेंटी के अराउंड क्वेश्चंस हैं, हम उसके one word को सर्च करेंगे स्टेटमेंट के, और उसी के साथ साथ जो हमारे रिमेनिंग ऑप्शंस रहेंगे हम उनके वन उनकी स्टेटमेंट्स को भी देखेंगे कि वो किसके लिए सब्सटीट्यूट हो सकते हैं। आज का सेशन भी हमारे प्रीवियस सेशंस की तरह बहुत इंटरेस्टिंग रहेगा। आपको इसको सीख आपको इसमें सीखने के लिए बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी। इंटरेस्टिंग सेशन है, तो रेडी हो जाओ आज के सेशन के लिए। मुझे कमेंट्स करके बता दो आप बिल्कुल रेडी हो। तो आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। As you guys know, I am Vikas, live here with UC Live's YouTube channel. आज का सेशन स्टार्ट करते हैं एंड थ्रू आउट this video अगर आपको कुछ भी इंटरेस्टिंग लगे, आपको सीखने को कुछ भी मिले, तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। और हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लो, आप वहाँ पे अपनी नॉलेज को चेक कर सकते हो। वहाँ पे डेली क्विजेज होस्ट होते हैं जिसमें आप अपनी रीजनिंग, क्वांट और बाकी के पोर्शंस को चेक कर सकते हो, और नोट्स भी वहाँ पे रेगुलरली पब्लिश होते हैं। तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं without wasting any more time. So last session में I think हमने फिफ्टी फोर के अराउंड one वर्ड्स कर लिए थे, तो आज फिफ्टी फिफ्थ से पिकअप करते हैं और देखते हैं हमारे पास क्या है। तो ये जो क्वेश्चन है ये हमसे पूछा गया है ssc cgl की फर्स्ट सिटिंग ट्वेंटी थर्टीन में। वही है कि आपके पास फोर अल्टरनेटिव्स हैं, आपको बताना है इसमें से कौन सा बेस्ट होगा। तो देखिए आपके पास सबसे पहले बात आती है कि study of sounds is known as. Sounds की स्टडी को हम क्या कहते हैं? क्या हम सिमेंटिक्स कहते हैं, क्या हम स्टाइलिस्ट, स्टाइलिस्टिक्स कहते हैं, क्या हम लिंग्विस्टिक्स कहते हैं, या हम फोनेटिक्स कहते हैं? क्या कहते हैं? <clears throat> बहुत अच्छा वर्ड है, आपको इसका मीनिंग पता होगा। जनरली क्या होता है, जब आप साउंड्स की स्टडी करते हो तो उसका जो करेक्ट आंसर बनता है वो क्या बनता है? फोनेटिक्स। फोनेटिक्स में क्या होता है, इसमें ना प्रोनाउंसिएशन पर फोकस किया जाता है कि किस साउंड की क्या प्रोनाउंसिएशन, मतलब किस वर्ड की क्या प्रोनाउंसिएशन है, किस अल्फ़ाबेट की क्या प्रोनाउंसिएशन है। तो उस चीज़ की जब हम स्टडी करते हैं ना, वो होता है फोनेटिक्स। बात आती है लिंग्विस्ट की, लिंग्विस्टिक्स की। लिंग्विस्टिक्स क्या होता है? लिंग्विस्टिक्स का मतलब है लैंग्वेजेस। जब हम मल्टीपल लैंग्वेजेस को स्टडी करते हैं ना, एक पर्टिकुलर, let's say हमारे पास एक ग्रुप ऑफ लैंग्वेजेस है, अगर हम एक पर्टिकुलर लैंग्वेज को उसमें स्टडी कर रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं तो हम क्या कर रहे हैं? लिंग्विस्टिक्स कर रहे हैं। अब यहीं से हमारे पास ना दो वर्ड्स भी लिखते हैं, निकलते हैं। एक होता है, एक वर्ड निकलता है निकलता है पॉलीग्लॉट, और एक होता है <clears throat> linguistic, linguist. Linguist और पॉलीग्लॉट में क्या डिफरेंस होता है? देखिए लिंग्विस्ट क्या होता है, एक ऐसा पर्सन जो मल्टीपल लैंग्वेजेस को स्टडी भी करता है और उनको <clears throat> बोलता भी है। पर पॉलीग्लॉट क्या होता है, पॉलीग्लॉट ना सिर्फ मल्टीपल लैंग्वेजेस को बोलता है, ठीक है। ग्लॉट का मतलब आपके एपिग्लॉटिस से है, तो जब भी पॉलीग्लॉट की बात आती है तो एक ऐसा पर्सन जो मल्टीपल लैंग्वेजेस बोल सकता है तो तो पॉलीग्लॉट है, ठीक है। एक ऐसा पर्सन जो मल्टीपल लैंग्वेजेस को स्टडी करता है, मे बी बोल भी सकता है, बेसिकली स्टडी तो वो करता है, तो तो वो क्या होगा, वो एक लिंग्विस्ट पर्सन होगा।
बात आई स्टाइलिस्टिक्स की। स्टाइलिस्टिक्स क्या होता है? ये डिफरेंट स्टाइल्स होते हैं जो हमारे लैंग्वेजेस को लिखने में यूज़ होते हैं। रिटर्न के अंदर जब हम वेरियस स्टाइल की लैंग्वेजेस लिखते हैं वो स्टाइलिस्टिक्स होता है, उनकी स्टडी। बात आती है सिमेंटिक्स की। सिमेंटिक्स तो बेसिकली वर्ड्स और फ्रेजेस का ऑर्गेनाइजेशन होता है। जब आप अलग अलग टाइप के वर्ड्स, अलग अलग टाइप के फ्रेजेस को सेंटेंस में प्लेस करना चाहते हो, उस चीज़ की जब हम स्टडी करते हैं, जब हम डिफरेंट काइंड ऑफ वर्ड्स को बीच में प्लेस करते हैं, वो सिमेंटिक्स होता है। आई होप आपको इसका मीनिंग क्लियर था। बहुत सिंपल सा वर्ड था। साउंड्स, फोन्स, याद रखना फोनेटिक्स और साउंड्स दोनों सेम होंगे। लिंग्विस्ट मतलब लैंग्वेज, स्टाइलिस्टिक्स मतलब लिखने के अलग अलग तरीके, सिमेंटिक्स होता है वर्ड्स को प्लेस करने के लिए उनका मीनिंग समझना। तो ये आपके पास फर्स्ट था, बहुत सिंपल सा वर्ड था। आई होप आपको इसका मीनिंग ऑलरेडी पता था। चलिए फिफ्टी सेकेंड, अ, फिफ्टी सिक्स में देखें, मतलब आज के लिए जो हमारे पास सेकंड है उसमें क्या है। टू कट टू नथिंग, किसी चीज़ को बिल्कुल एब्सोल्युटली नथिंग कर देना। क्या इसके अंदर क्या मीनिंग होता है? क्या इसका कल होता है, क्या इसका लल होता है, क्या नल होता है या एनल होता है? तो देखिए क्या होता है। <clears throat> लास्ट से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात आती है एनल की। एनल का मीनिंग क्या होता है? जब हम लीगली किसी चीज़ को नलीफाई करते हैं, मतलब एक चीज़ को हम इनवैलिड घोषित कर दें लीगली, तो वो क्या होता है? वो एनल होता है। अब जैसे मैरिजेस होती है ना, मैरिजेस को जब लीगली एंड किया जाता है ना, वो प्रोसीजर होता तो डाइवोर्स है, पर उसको क्या कहते हैं, वो एनल हो रही होती है, वो एक्चुअली लीगली एंड हो रही होती हैं। उसका मीनिंग क्या होता है? उसका मीनिंग होता है एनल। बात आई नल की, जब हम किसी चीज़ को ख़त्म कर रहे हैं तो उसका करेक्ट आंसर क्या बनेगा? उसका करेक्ट आंसर बनेगा नल। बात आई लल की, इस वर्ड को हम ललेबाई से समझ सकते हैं। ललेबाई क्या होता है? ये ना लोरी होती है, जब छोटे बच्चे को सुनाते हैं ना हम सोने के लिए, उसको जो सुनाई जाती है लोरी, उसको ललेबाई बोलते हैं। अब होता क्या है, वो स्टोरी कब सुनाई जाती है? ताकि वो बच्चा क्या करे, या तो हम उसको सुला दें, वो अस्लीप हो जाए, या वो शांत हो जाए, काम हो जाए। तो जब हम किसी पर्सन को एक ऐसी बात बताएँ, एक ऐसी चीज़ सुनाएँ जिससे कि वो पर्सन या तो रिलैक्स हो जाए या काम हो जाए, वो होता है लल। और कल का मीनिंग क्या होता है? कल का मीनिंग होता है एनिमल्स की किलिंग, किलिंग ऑफ एनिमल्स, अगर उनकी पॉपुलेशन आउट ऑफ हैंड हो रही है। अगर किसी पर्टिकुलर एनिमल की पॉपुलेशन आउट ऑफ हैंड होती है तो हम उसको कल, मतलब उसको जब किल करेंगे वो मेथड होगा कल। अंडरस्टूड? कल का मतलब किलिंग करना एनिमल की ताकि उसकी पॉपुलेशन ज़्यादा ना हो पाए। लल का मतलब किसी पर्सन को रिलैक्स करना। रिड्यूस टू नथिंग नल होगा, करेक्ट आंसर है। एनल का मतलब होता है किसी चीज़ को लीगली एंड करना। बहुत सिंपल से वर्ड्स थे, आई होप आपको इनका मीनिंग क्लियर था और आपको इनमें कोई डाउट नहीं था। चलिए आगे देखें हमारे पास नेक्स्ट में क्या है। <clears throat> नेक्स्ट में जो वर्ड बनता है वो है एन ऑब्वियसली ट्रू और हैकनीड स्टेटमेंट। एक ऐसी स्टेटमेंट विच इज ट्रू, जो कि ट्रू है, जिसके बीच में ऐसा कुछ नहीं है, जो कि बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है, जिसमें आप कुछ भी फॉल्सीफाई उसको नहीं कर सकते। तो एक ऐसी ट्रू या हैकनाइड स्टेटमेंट क्या होगी? क्या वो ट्रूइज्म होगा, क्या वो सिलोइज्म होगा, क्या वो आइकॉनिक होगा, क्या वो इमेजिन इमेजिज्म होगा? तो देखिए <clears throat> ट्रूइज्म इसका करेक्ट आंसर है। ट्रूइज्म ही एक ऐसी स्टेटमेंट होती है जो बिल्कुल ट्रू है, जिसके अंदर हम कोई भी मिस्टेक ढूंढ नहीं सकते। सिलोइज्म होता है, सिलोइज्म होता है, ये तो आप रीजनिंग में भी करते हो अपनी, ये ना आर्ग्यूमेंट सप्लाई की जाती हैं। जब आपके पास आर्ग्यूमेंट्स होती हैं, कुछ कंडीशन सेट कर रखी है और उसके बाद आपको स्टेटमेंट से ट्रू प्रूफ करना है किसी चीज़ को, वो तो बन जाएगा आपके पास अब सिलोइज्म। आइकॉनिक क्या होगा? आइकॉनिक का मतलब क्या होगा? एक कोई कैची सी थिंग जो काफ़ी अट्रैक्टिव है, वो काफ़ी सिंबल्स भी हो सकते हैं या कोई भी चीज़ हो सकती है, एक रिटन स्टेटमेंट भी हो सकती है जो काफ़ी कैची हो। इमेजिज्म क्या होता है? इसमें क्या था, <clears throat> बेसिकली इमेजिज्म ना एक मूवमेंट थी जो अमेरिकन और english ऑथर्स ने, english पोइट्स ने स्टार्ट की थी और ट्वेंटियथ सेंचुरी में। तो उसमें क्या था, वो कुछ ऐसे स्टेटमेंट्स के अगेंस्ट थे, तो वो इमेजिज्म उन्होंने स्टेटमेंट स्टार्ट किया था। बट यहाँ पर हमें बात करनी है एक ऐसी चीज़ की जो बिल्कुल ट्रू है, तो उसका आंसर क्या आ जाएगा? ट्रूइज्म। ठीक है, इमेजिज्म का मतलब ये भी लगा सकते हैं एक ऐसी चीज़ जो काफ़ी बोरिंग थी उस सेंस में। अंडरस्टूड? तो 57 थोड़ा टफ था, इस पर ध्यान देना। पर एल्ट्रुइज्म भी एक वर्ड है, एल्ट्रुइज्म अगर मैं यहाँ पर बात करूँ, ट्रूइज्म से ही वर्ड निकला है एल्ट्रुइस्ट या एल्ट्रुइज्म, उसका मीनिंग क्या होगा? जैसे यहाँ पर एक ऐसी चीज़ है ना, एक ऐसी स्टेटमेंट जो हमेशा ट्रू है। एल्ट्रुइस्ट क्या करेगा? हमेशा सच का साथ देगा, मतलब वो हमेशा ट्रूथ की तरफ रहेगा, नो मैटर द कॉस्ट। तो एल्ट्रुइस्ट एक ऐसा पर्सन होता है जो हमेशा सच्चाई की तरफ रहता है, रादर देन अपने आप को सेव करने के लिए वो कोई झूठ बोल दे। तो वो कभी झूठ नहीं बोलता, वो कभी लाई नहीं करता, वो हमेशा सच्चाई का साथ देता है। तो बहुत सिंपल सा था, बट ये इंपॉर्टेंट था, ये वाला इंपॉर्टेंट था। चलिए आगे देखिए 58, दैट मीन्स आज के थर्ड में क्या है हमारे पास, words inscribed on a tomb. ये तो हमने पहले भी किया था one word substitution वाले सेशन में, तो आपको इसका पता ही होगा। एपिटैप इसका करेक्ट आंसर है। एपीलोग क्या होता है? एपीलोग किसी के एंडिंग में दिया गया स्टेटमेंट होता है। एपिटोम क्या होता है? एपिटोम होता है, एपिटोम आपके पास पीक लगा लो एक सेंस में, काफ़ी बेटर क्वालिटी का एक चीज़ एपिटोम, जिसको आप एक आ, ये कह सकते हो कि वो आपका एक आइडल है जिसको आप फॉलो करना चाहते हो, मतलब एक फाइनेस्ट क्वालिटी की थिंग।
इसके बाद बात आती है आपके पास एपिसल की। एपिसल क्या होता है? <clears throat> Epistle होता है एक रिटन लेटर या रिटन स्टेटमेंट एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट पर। जब आप एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट के रिलेशन में जब एक रिटन स्टेटमेंट देते हो या एक लेटर लिखते हो, एपिसल होता है। एपिटोम होता है जो एक फाइनेस्ट क्वालिटी की चीज़ है, जो एक सेंस में देवी है, जिसको आप फॉलो करना चाहते हो, तो वो बन जाएगा वो। एपिलोग होता है जब किसी भी एक रिटर्न, मतलब किसी भी एक स्टोरी या किसी भी एक स्पीच के लास्ट में दी जाने वाले जो वर्ड्स होंगे वो जाएंगे एपिलोग। प्रोलोग स्टार्टिंग में आता है, एपिटैप इसका करेक्ट आंसर है। I hope आपको इसका मीनिंग क्लियर था और आपको इसमें कोई डाउट नहीं था। चलिए आगे देखें हमारे पास क्या है। फिफ्टी नाइन, that means आज के लिए फोर्थ। इसमें क्या है? An act of producing beautiful handwriting using a brush और ए स्पेशल पेन। एक एक्ट, एक ऐसी हैंडराइटिंग जिसमें क्या होता है आपके पास बहुत अच्छे अच्छे वर्ड, मतलब आप बहुत ब्यूटीफुल हैंडराइटिंग में कुछ भी लिख सकते हो ब्रश या स्पेशल पेन से, ढूंढने की भी नीड नहीं है इसमें। आंसर क्या आएगा? कैलीग्राफी। ग्राफिक्स क्या होता है? ग्राफिक्स तो आपके पास आ, कोई भी ऐसे विजिबल थिंग्स हो सकती हैं, कोई भी पिक्चर, कोई भी स्टेटमेंट, कोई भी पिक्चर लगा लो, कोई भी फोटोग्राफ, तो वो तो जाएगा आपके पास ग्राफिक्स। स्टेंसिलिंग क्या होता है? स्टेंसिल्स आपको पता है, एक प्री डिफाइंड सेट ऑफ एक स्केल टाइप का स्ट्रक्चर होता है, उसके अंदर ना वर्ड्स एनग्रेव्ड होते हैं। छोटे होते आपने किया होगा, उसके अंदर आप अपनी पेंसिल्स को मूव करते हो तो एक पर्टिकुलर अल्फ़ाबेट बनता रहता है। तो स्टेंसिल्स क्या होती हैं? ये प्री डिफाइंड डिज़ाइंस होते हैं जो आपके पास ऑलरेडी गिवन है। ठीक है, बात आई हेरोग्लिफिक्स। ये क्या होता है? ये आपके पास आम, एक सेंस में ऐसा लगा लो, ये ना पिक्चर्स के थ्रू स्टेटमेंट्स बताई जाती हैं। जैसे let's say Egypt का एग्जांपल ले लें हम, ग्लिफिक्स वहाँ पर यूज़ करते हैं, उन्होंने क्या किया हुआ था, अब स्टोन्स के ऊपर ना वो पिक्चर्स के थ्रू अपनी बात बताना चाहते हैं। कभी कभी क्या होता था एंशिएंट टाइम में जब लैंग्वेजेस डिस्कवर नहीं हुई थी तो लोग क्या करते थे, पिक्चर्स का यूज़ करके ना अपनी बात बताया करते थे, तो वो इसी का ही एग्जाम्पल है। तो हीरोग्लिफिक्स होता है आपके पास पिक्चर्स के थ्रू अपनी स्टेटमेंट का बताया जाना, अपनी बात का बताया जाना। कैलीग्राफी बहुत अच्छे वर्ड्स में, मतलब बहुत अच्छी हैंड राइटिंग में अपनी बात को बताना। स्टेंसिलिंग, स्टेंसिल्स का यूज़ करके सेट ऑफ डिज़ाइन थिंग्स का यूज़ करके कुछ वर्ड्स लिखना। और ग्राफिक्स तो बेसिकली आपके पास कोई भी एक ड्रॉन थिंग हो सकती है, वो आपके पास डिज़ाइंस हो सकती हैं, वो पिक्चर्स हो सकती हैं, तो अलग अलग केसेस हैं। तो I hope आपको इसका मीनिंग क्लियर था। ये तो ईजी था, आपको पता ही होना चाहिए। चलिए आगे देखें हमारे पास नेक्स्ट में क्या है। A word composed of first letters of the word in a phrase. एक फ्रेज के फर्स्ट लेटर के वर्ड को जब हम इकट्ठा करके सिर्फ फर्स्ट लेटर से ही जब हम वर्ड बनाएं, वो क्या है? वो एक्रोनिम है, वो अब्रिजमेंट है, वो एल्मेनैक है या वो अनाक्रोनिज्म है? तो बताइए क्या होगा।
क्लास से स्टार्ट करते हैं। एनाक्रोनिज्म क्या होता है? ये ना एक ऐसी चीज़ है जो अब करंटली यूज़ नहीं हो रही, या एक ऐसा पर्सन जिसके पास अब नॉलेज काफ़ी कम है, मतलब एक ऐसी आइडिया, एक ऐसी कस्टम, एक ऐसी थिंग जो काफ़ी ओल्ड है, वो प्रेजेंट में बिलोंग नहीं करती। इसके लिए ना कभी-कभी हम ऑब्सोलीट भी यूज़ कर लेते हैं। एक ऐसी चीज़ जो हम प्रेजेंट में यूज़ नहीं करते वो एनाक्रोनिज्म है या वो ऑब्सोलीट है। अंडरस्टूड? एल्मनैक क्या होता है? ये ना कैलेंडर होता है जिसके अंदर ना सारी डिटेल्स होती हैं एक इंस्टीट्यूट की या एक स्कूल की। एक कैलेंडर ईयर में जितनी भी हॉलीडेज आएंगी ना वो सब कुछ उसके अंदर मेंशन्ड होगा। तो एल्मनैक तो वो एक कैलेंडर होता है गिवन इंस्टीट्यूट का, ठीक है। अब्रिजमेंट का मतलब क्या होता है? अब्रिजमेंट का मतलब क्या होता है, इसमें ना हम शॉर्ट वे में, शॉर्ट हैंड में अपनी सारी बात बताते हैं, शॉर्ट पॉसिबल वे में अपनी सारी बात बताते हैं। एक्रोनिम्स इसका करेक्ट आंसर है। एक्रोनिम्स आपको पता ही है, जब आप शॉर्ट फॉर्म में किसी चीज़ को लिखते हैं, जैसे सपोज करो, um, CBI, Central Bureau of Investigation, investigation का आई, ब्यूरो का बी, सेंट्रल का सी। तो ये क्या, हम हर एक वर्ड का, एक फ्रेज में से हर एक वर्ड का फर्स्ट लेटर ले रहे हैं ना, तो उससे जो वर्ड बन रहा है सीबीआई, ये क्या, ये एक एनाक्रो-, ये एक्रोनिम है। I hope आपको इसका मीनिंग क्लियर था, आपको इसमें कोई डाउट नहीं था, बहुत कॉमन सा था, ये आपको पता होना चाहिए। I hope आपको पता भी था। चलिए आगे देखें हमारे पास सिक्सटी फर्स्ट में क्या है। <clears throat> A person of obscure position who has gained wealth. एक ऐसा पर्सन जिसने एकदम से बहुत सारा पैसा कमा लिया, तो उसके लिए आप क्या लगाएंगे? क्या वो एक्स्ट्रा बेगेंट होगा? यहाँ पे बेगेंट नहीं है, ये एक्स्ट्रा वेगेंट होगा, वी लगा लो, शायद मिस्टेक है। क्या वो एक्स्ट्रा वेगेंट होगा, क्या वो प्रोमिस्कस होगा, क्या वो पार, पारवेन्यू होगा, या वो समचुअरी होगा? क्या होगा सोचिए, ये इंपॉर्टेंट है। तो इसमें सोचिए क्या होगा। तो स्टार्टिंग करते हैं हम यहाँ से एक्स्ट्रा वेगेंट से। एक्स्ट्रा वेगेंट क्या होता है? एक ऐसा पर्सन जो बहुत ज़्यादा खर्चा करता है, तो नेसेसरी नहीं है, रिक्वायरमेंट से ज़्यादा खर्चा करने वाला पर्सन क्या होता है? एक्स्ट्रा वेगेंट, बिल्कुल। उसके बाद बात आती है हमारे पास प्रोमिस्कस की। ये क्या होता है? प्रोमिस्कस एक ऐसी चीज़ होती है जिसको हम मल्टीपल सोर्सेज से लेते हैं, मल्टीपल सोर्सेज से गेन की हुई नॉलेज या वेल्थ, जिसमें कोई एक पर्टिकुलर चीज़ पर फोकस नहीं है, हम अलग-अलग सोर्सेज से क्या कर रहे हैं, उस चीज़ को इकट्ठा कर रहे हैं, ठीक है। प्रोमिस्कस ज़्यादातर इसका मीनिंग यही है कि हम जब मल्टीपल सोर्सेज से कोई चीज़ को इकट्ठा करें बिना कोई एक पर्टिकुलर चीज़ का सोचे हुए। उसके बाद बात आती है पारवेन्यू, यही इसका करेक्ट आंसर है। इसका मीनिंग क्या होता है? एक ऐसा पर्सन जो ना सोशल स्टेटस उसका लो है, मतलब लोअर सोशल स्टेटस को बिलोंग करता है, पर वो एकदम से ही काफ़ी वेल्दी हो गया। मतलब ऑब्सक्योर का मतलब क्या होता है? एक ऐसी चीज़ जो काफ़ी जिस पे आप पिटी कर सको, जिस पे आपको दया आए। तो ऑब्वियसली इसका मीनिंग ये है कि एक ऐसा पर्सन जिसका सोशल स्टेटस काफ़ी कम है बट उसको एकदम से जब वेल्थ मिल जाए तो उसको क्या बोलेंगे? पारवेन्यू। बात है समचुअरी की। समचुअरी क्या होता है? समचुअरी तो बेसिकली किसी के पर्सनल बिहेवियर को कंट्रोल करने वाले रूल्स हैं। तो जब आप किसी के बिहेवियर को किसी के बिहेवियर को कंट्रोल करना चाहते हो तो उसका कंट्रोलिंग का जो प्रोसेस है वो क्या है? वो समचुअरी है। आई होप आपको इसका मीनिंग क्लियर था, आपको इसमें कोई डाउट नहीं था, है ना? बहुत सिंपल सा था। चलिए आगे देखें हमारे पास सिक्सटी सेकेंड में क्या <clears throat> I guess ये, हाँ ये सिक्सटी सेकेंड है, डोंट वरी। तो इसमें आपको बताना है that which has double meaning, एक ऐसी चीज़ जिसका डबल मीनिंग है। तो इससे पहले यहाँ तक मुझे ये बताइए आपके 55 से लेके 60 तक, 61 तक कितने करेक्ट आए, मुझे कमेंट से बताना आपके कितने करेक्ट थे। चलिए अब आगे देखें हमारे पास क्या है। That which has double meaning, जिसका डबल मीनिंग होगा उस चीज़ के लिए क्या होगा? क्या वो डाउटलेस है, क्या वो अनसर्टेन है, क्या वो कॉन्ट्रोवर्शियल है, क्या वो एम्बिग्यूअस है? देखिए डाउटलेस जिसमें कोई डाउट नहीं है ऑब्वियसली नहीं होगा। अनसर्टेन जो चीज़ सर्टेन नहीं है, जो चीज़ फिक्स नहीं है, वो भी नहीं होगा। कॉन्ट्रोवर्शियल एक ऐसी चीज़ जिस पे आर्ग्यूमेंट बहुत ज़्यादा हो सकता है, जिस पे लड़ाई झगड़ा काफ़ी ज़्यादा हो सकता है, वो चीज़ कैसी होगी? वो कॉन्ट्रोवर्शियल थिंग होगी, ये भी नहीं। बचा एम्बिग्यूअस, और करेक्ट आंसर भी क्या है? एम्बिग्यूअस। जिसका मोर देन वन मीनिंग होगा वो एक एम्बिग्यूअस टर्म ही तो होगी। जैसे बाय एनुअल, बाय एनुअल का मीनिंग क्या होगा? ट्वाइस इन वन ईयर या वंस इन टू, या ऐसे सपोज करो इसका ऐसे समझ लो, बाय एनुअल तो ज़्यादा हो गया, बाय मंथली इसका एग्जाम्पल ले लो, बाय मंथली, तो इसका मीनिंग क्या होगा? ट्वाइस इन वन मंथ भी हो सकता है या वंस इन टू मंथ्स भी हो सकता है, है ना। बाय मंथली का मतलब दो महीने में एक बार भी हो सकता है या एक महीने में दो बार भी हो सकता है। तो ये कैसी टर्म है? ये एक एम्बिग्यूअस टर्म है ना। तो जिसके मोर देन वन मीनिंग होगा या जिसका डबल मीनिंग है वो एम्बिग्यूअस टर्म ही है। मतलब जो चीज़ क्लियर नहीं है वो एम्बिग्यूअस ही तो होगी, है ना। सिंपल सा ही तो था। चलिए आगे देखें हमारे पास नेक्स्ट में क्या है। इनकेपेबल ऑफ मेकिंग एरर्स, जिसके अंदर कोई एरर्स नहीं आ सकते उसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे? क्या वो इनफैलिबल होगा, क्या वो इनकॉरिजिबल होगा, क्या वो इम्परवियस होगा, क्या वो इनएक्सप्लिकेबल होगा? तो जिसमें आप एरर्स नहीं ढूंढ सकते वो क्या होगा? इनकॉरिजिबल का मीनिंग तो होता है जिस चीज़ को हम करेक्ट नहीं कर सकते। इम्परवियस का मीनिंग क्या होगा? इनफैलिबल का मीनिंग तो ये होगा जिस चीज़ में आपके पास कोई मिस्टेक ही नहीं, मतलब incapable of making mistakes. Fallible का मतलब क्या होता है? जो मिस्टेक कर सकता है। इनफैलिबल क्या होगा? जो मिस्टेक नहीं कर सकता। तो इसका ए ही होगा जो इसका करेक्ट आंसर है। तो आपको आंसर करेक्टली ढूंढना का ढूंढना था, वो तो बनेगा आपके पास इनफैलिबल। बात आई इनएक्सप्लिकेबल की, जिस चीज़ को एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता। तो जो चीज़ जिसको आप एक्सप्लेन नहीं कर सकते, which can not be explained, वो क्या होगा? इनएक्सप्लिकेबल, इनकॉरिजेबल करेक्ट नहीं हो सकता, इनफेलिबल ही करेक्ट आंसर है। तो आई होप आपको इसका मीनिंग क्लियर था और आपको इसमें कोई डाउट नहीं था, बहुत सिंपल सा वर्ड था। चलिए आगे देखें सिक्सटी फोर्थ में हमें क्या अवेलेबल दे रखा है इन्होंने। तो sixty fourth, governed by the sense of duty. जब आपके पास सेंस ऑफ ड्यूटी से कोई चीज़ मिले, मतलब आपको ऐसा फील हो कि आपको ये काम करना है, वो आपकी ड्यूटी है, तो क्या वो कॉन्शियस है, क्या वो सेंसिबल है, क्या वो इंटेलिजेंट है, या वो कॉन्शियस है? ये वाला <clears throat> मैंने इन दोनों में आपको डिफरेंस बताया था। जब आप अपने ब्रेन के अकॉर्डिंग कोई एक्शन लेते हैं तो वो कॉन्शियस ये वाला होता है, और हमें सेंस ऑफ ड्यूटी दे रहा है ना, वो हमें ब्रेन ही रियलाइज करवाएगा ना कि ये हमारी ड्यूटी है, हमें इस काम को करना है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या बनेगा? कॉन्शियस, ये वाला। बात आई इंटेलिजेंट की, तो एक रैंडम पर्सन जो इंटेलिजेंट है वो तो है ही है, ये तो होगा ही नहीं। सेंसिबल जो काफ़ी समझदार है, ऑब्वियसली वो तो होएगा ही नहीं, समझदार तो कोई भी हो सकता है, पर रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात आ रही है यहाँ पर। कॉशियस जो केयरफुली कोई काम करे, नहीं चाहिए हमें। तो एक ऐसी चीज़ की बात करनी है जिसमें हमें क्या फील होगा, हमें फील होगा कि ये हमारी ड्यूटी है और हमें इस काम को करना है। तो जब हमें सेंस ऑफ ड्यूटी मिलेगी वो ब्रेन से मिलेगी, तो इसका करेक्ट आंसर बनेगा डी ऑप्शन। काफ़ी सिंपल सा था, आई होप आपको इसका मीनिंग क्लियर था। चलिए आगे देखें हमारे पास सिक्सटी फिफ्थ में क्या, the depository where state records and documents are preserved. एक ऐसी प्लेस जहाँ पर स्टेट के रिकॉर्ड्स और डॉक्यूमेंट्स को प्रिजर्व किया जाता है। क्या वो म्यूजियम होता है, क्या वो लाइब्रेरी होता है, क्या वो एम्पोरियम होता है, या वो आर्काइव होता है? बताइए क्या होगा? म्यूजियम, लाइब्रेरी, एम्पोरियम या आर्काइव? बस सिंपल से आपको पता ही होगा। करेक्ट आंसर इसका है आर्काइव। बाकी के मीनिंग देखते हैं। म्यूजियम, म्यूजियम में तो क्या होता है, एंशिएंट थिंग्स को रखा जाता है, मतलब शोकेस किया जाता है एक ऐसी एनी मतलब ऐसी चीज़ों को जो काफ़ी एक सेंस में प्राइसलेस थिंग्स हैं, वैल्यूएबल हैं, प्राइसलेस हैं, यूनिक हैं, जो हमारे एंशिएंट पास्ट को बताती हैं, मतलब उससे रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं जिनको हमें प्रिजर्व करके रखना है उसको हम कहाँ रखेंगे? म्यूजियम में। लाइब्रेरी में क्या होता है, लाइब्रेरी में तो बुक्स होती हैं, है ना, तो वो तो होगा ही नहीं। एम्पोरियम, एम्पोरियम क्या होता है? एम्पोरियम ना एक सेंस में मार्ट होता है, मेगा मार्ट, एक बहुत बड़ा शॉपिंग कॉम्प्लेक्स जहाँ पर आपके पास हर टाइप के थिंग्स अवेलेबल हैं, चाहे वो फूड आइटम्स हैं, चाहे वो आपके पास क्लोथ्स हैं, या वो कटलरी है, कलिनरी का सामान है, या वो आपके पास और भी है, वुडन फर्नीचर है बेसिकली। तो एक हाउस जिसके अंडर या एक बिल्डिंग जिसके अंदर आपको सब चीज़ें मिल जाएं वो होता है एक एम्पोरियम। और आर्काइव्स तो मैंने आपको बता ही दिया। अब यहाँ पे मैं आपसे क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ, मैं बात करूँ कि अगर मैंने आपको एक वर्ड दिया क्यूरेटर, क्यूरेटर क्या होता है? क्यूरेटर कौन होता है? क्यूरेटर या म्यूजियम में काम करने वाला पर्सन होता है, या लाइब्रेरी में काम करने वाला पर्सन होता है, या एम्पोरियम में काउंट करने वाला काम करने वाला होता है, या आर्काइव वाला, मतलब आर्काइव्स को मेंटेन करने वाला पर्सन होता है। बताइए क्या होगा?
सो क्यूरेटर कहाँ पर काम करने वाला पर्सन होता है? क्या वो म्यूजियम में होगा, लाइब्रेरी में होगा, एम्पोरियम में होगा या आर्काइव में होगा? देखिए क्यूरेटर एक ऐसा पर्सन होता है जो म्यूजियम में काम करता है, जो म्यूजियम में रखी हुई थिंग्स की केयर करता है ना, उस पर्सन को हम क्या बोलते हैं? क्यूरेटर। तो याद रखना one word substitution में ये भी आ सकता है आपके पास कि क्यूरेटर्स कहाँ, मतलब एक म्यूजियम में काम करने वाले पर्सन को क्या कहते हैं, वो क्यूरेटर होगा। इजी था, आई होप आपको इसका मीनिंग क्लियर था। चलिए आगे देखें हमारे पास सिक्सटी सिक्स में क्या है, जो कि आज के लिए आएगा हमारा इलेवेंथ बनेगा। देखते हैं क्या है। That which is no longer fashionable और इन यूज। एक ऐसी चीज़ जो आज ना तो फैशनेबल है ना हम उसको आजकल यूज़ करते हैं, उस चीज़ को हम क्या बोलेंगे? अनयूज्ड, एंशिएंट, ऑब्सोलीट या ओल्ड। अभी पीछे ही बता के आया हूँ मैं, एक ऐसी चीज़ जो अब करंट टाइम में एग्जिस्ट नहीं करती, उस चीज़ को बोलते हैं ऑब्सोलीट। कभी-कभी आपने ऐसा देखा होगा आपके फ़ोन के ऊपर भी एरर आता है, जब आपकी व्हाट्सएप, let's say example आपके फ़ोन में व्हाट्सएप तो होगी ना, जब आप उसको एक लिमिटेड टाइम तक अपडेट नहीं करते ना, let's say आपने कुछ महीने उसको अपडेट नहीं किया, let's say दो, एक दो महीने अपडेट नहीं किया, तो उसके ऊपर ना एक मैसेज आ, आ जाता है कि this version of WhatsApp will be will be obsolete in twenty eight days, in thirty days, update now. तो वो ऑब्सोलीट का मीनिंग क्या कह रहा है कि जो उस व्हाट्सएप के फीचर्स हैं ना, वो फीचर्स आज के टाइम में एग्जिस्ट नहीं करते, आपको नए फीचर्स को लाने के लिए उस व्हाट्सएप के वर्जन को अपडेट करना पड़ेगा। तो ऐसी चीज़ें जो फैशनेबल तो हैं बट आजकल यूज़ नहीं होती, वो कैसी चीज़ें हैं? वो ऑब्सोलीट थिंग्स हैं। I hope आपको इसका मीनिंग क्लियर था, बहुत सिंपल सा वर्ड था। एंशिएंट होता है पुराना, ओल्ड भी होता है पुराना, अनयूज्ड ऐसी चीज़ है जिसको हम यूज़ नहीं करते। तो ऐसा मीनिंग नहीं है कि जिस चीज़ को हम यूज़ नहीं करते तो वो आउट ऑफ डेट हो जाएगी, ऐसा भी मीनिंग नहीं है। ऑब्सोलीट ही ऐसी चीज़ें होती हैं जो आउट ऑफ डेट हो जाती हैं। I hope आपको इसका मीनिंग क्लियर था, बहुत सिंपल सा था। चलिए आगे देखें हमारे पास सिक्सटी सेवन में गए मर्डर ऑफ ए किंग। एक किंग के मर्डर को क्या कहते हैं? क्या वो होमिसाइड होते हैं, क्या वो फ्रेट्रीसाइड होते हैं, क्या वो रेजिसाइड होते हैं, क्या वो पेट्रीसाइड होता है? बताइए क्या होगा। होमिसाइड, फ्रेट्रीसाइड, रेजिसाइड या पैट्रिस, पैट्रीसाइड। ये पता ही है आपको, लास्ट सेशन में भी हमने बताया था, मैंने आपको बताया था, एक किंग या क्वीन की किलिंग को बोलते हैं रेजिसाइड। बात आई बाकी सभी की। होमिसाइड क्या होता है? किसी भी ह्यूमन बीइंग की किलिंग। जब हम जनरली किसी भी ह्यूमन बीइंग की किलिंग की बात करते हैं, ये मैटर नहीं करता वो मेल है या फीमेल है, तो उसकी किलिंग को हम क्या कहते हैं? होमिसाइड। फ्रेट्रीसाइड ब्रदर या सिस्टर की किलिंग, ब्रदर या सिस्टर की किलिंग मतलब आपके सिबलिंग की किलिंग, उसको क्या बोलते हैं? फ्रेट्रीसाइड। रेजिसाइड मैंने बता दिया। पैट्रीसाइड होता है फादर की किलिंग। जब एक पर्सन अपने ही फादर को किल करता है उसको क्या कहते हैं? पैट्रीसाइड। मदर के लिए क्या होगा? मैट्रीसाइड।
अंडरस्टूड? सिंपल सा था। आई होप आपको इसका मीनिंग क्लियर था। हाँ, जब हम जर्म्स की किलिंग करें, हमें जर्म्स को हटाना है तो वो क्या हो जाएगा? जर्मीसाइड। हमें पेस्ट्स को फील्ड में से हटाना है तो वो क्या होगा? पेस्टिसाइड। मतलब वो केमिकल्स जिनके थ्रू हम जर्म्स को किल करते हैं या पेस्ट को किल करते हैं वो जर्मीसाइड या पेस्टिसाइड होते हैं। सिमिलरली इंसेक्ट्स को किल करते हैं वो क्या होगा? इंसेक्टिसाइड, है ना। सिंपल सिंपल है। आई होप आपको इनका मीनिंग ऑलरेडी पता है। चलिए देखें हमारे पास सिक्सटी एट्थ में क्या है। A place where bees are kept, एक ऐसी प्लेस जहाँ पर हम बीज को रखते हैं। क्या वो एवियरी होता है, क्या वो हाउस होता है, क्या वो एक्वेरियम होता है? Sorry, birds are kept, not bees, birds are kept. Aviary, house, aquarium या एपियरी, बताइए क्या होगा। तो जहाँ पर हम बर्ड्स को रखते हैं ना, वो तो होती है एवियरी, ठीक है। प्लेन्स के लिए भी हम कभी-कभी एवियरी को यूज़ कर लेते हैं। एविएशन आता है ना, एविएशन का मतलब ही किससे होता है? फ्लाइट से। तो जनरली उड़ने वाली चीज़ों के लिए हम एवियरी बोल सकते हैं, बट प्लेन्स के लिए हम हैंगर का यूज़ करते हैं, ठीक है। एवियरी भी एक सेंस में लगता है, बट प्लेन्स के लिए जो एग्जैक्ट वर्ड है वो तो है हैंगर। जहाँ पर हम प्लेन्स को रखते हैं वो होता है हैंगर, जहाँ पर बर्ड्स को रखते हैं वो होती है एवियरी, ठीक है। बात आई हाउस की, हाउस में तो कोई भी रह सकता है। बात आई एक्वेरियम की, जहाँ पर एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं, जनरली फिश या बाकी सभी एक्वेटिक एनिमल्स वो एक्वेरियम में रहेंगे। बात आई एपियरी की। अब एपियरी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, जहाँ पर हम बीज को रखते हैं हनी के लिए, हनी प्रोड्यूस करने के लिए जब हम हनी बीज को रखते हैं ना, वो तो होती है एपियरी। अब बीज के लिए एक और प्लेस भी है, जब हम बीज को एक प्लेस पर रखें, बीज ने अपना घर खुद से बनाया हुआ है, जो उनका हाउस है खुद से उन्होंने बना रखा है, वो होता है हाइव। हाइव भी होता है बीज के लिए। एपियरी होता है जब हम हनी के लिए उनको पालते हैं, मतलब उसकी अपब्रिंगिंग करते हैं हनी के लिए, तो वो तो है एपियरी, ठीक है। हाइव के केस में क्या होता है, जब वो अपना नेस्ट खुद से बना रही हैं अपनी मर्जी से, मतलब अपनी मर्जी से एक प्लेस को चूज करके जब वो नेस्ट बनाती हैं वो तो होता है हाइव। बात आई स्वॉर्म की। स्वॉर्म क्या होता है, ये इनके लिए कलेक्टिव नाउन है। जब हम बीज का कलेक्शन करते हैं ना, वो स्वॉर्म ऑफ बीज भी होता है, बीज का हाइव भी होता है। तो याद रखना स्वॉर्म कलेक्टिव नाउन है, हाइव उनका खुद से बनाया हुआ प्लेस है, एपियरी हमने उनको दिया हुआ प्लेस है जो हनी के लिए हमें, हमें उनसे हनी चाहिए, तो जब हम हनी के लिए उनको पालते हैं तो वो एपियरी होता है। आई होप आपको इसका मीनिंग क्लियर था, आपको इसमें कोई डाउट नहीं था। चलिए आगे देखिए हमारे पास नेक्स्ट में क्या है। An apartment building in which each apartment is owned separately by people living in it, but also containing shared areas. एक ऐसी अपार्टमेंट बिल्डिंग जिसमें अपार्टमेंट्स तो अलग-अलग पर्सन के पास होते हैं, बट उनका एक शेयर्ड एरिया भी होता है। शेयर्ड एरिया के लिए एग्जांपल पार्किंग स्पेस।
पार्किंग स्पेस तो सबके लिए कॉमन है ना। तो लेट्स से एक अपार्टमेंट बिल्डिंग है जिसके अंदर मल्टीपल फ्लोर्स हैं और हर एक फ्लोर का जो फ्लैट है वो सेल हो रखा है, बट उनके पास कॉमन स्पेस भी है। कॉमन स्पेस उनके पास लिफ्ट है, उनके पास let's say common swimming pool है, कॉमन जिम है, तो ये सब कुछ क्या है, शेयर्ड एरियाज हैं। तो उसको क्या बोलेंगे? कॉन्डोमिनियम, मल्टीप्लेक्स, डुप्लेक्स या कैरावैन? बताइए क्या होगा। <clears throat> बहुत सिंपल सा है। जनरली जनरली इनको ना कॉन्डोज भी बोला जाता है, अगर आपने कभी सुना होगा कॉन्डोज होता है या अपार्टमेंट्स भी कहते हैं इनको। अपनी नॉर्मल लैंग्वेज में बात करो तो हम लोग इनको फ्लैट्स भी कहते हैं। तो कॉन्डोज इनकी करेक्ट है। कॉन्डोज किसका शॉर्ट फॉर्म है? कॉन्डोमिनियम का शॉर्ट फॉर्म है। इसका ही करेक्ट आंसर कॉन्डोमिनियम होगा। बाकी सभी के मीनिंग्स देख लो। मल्टीप्लेक्स, मल्टीप्लेक्स क्या होता है? जिसमें मल्टीपल स्टोरीज है, ओनर सेम ही है, मल्टीपल स्टोरी बिल्डिंग जो है ना, जब उसका ओनर एक ही है पर उसमें मल्टीपल स्टोरीज हैं तो वो क्या है, एक मल्टीप्लेक्स है। डुप्लेक्स, डुप्लेक्स में क्या होता है? जिसमें टू फ्लोर्स होते हैं। जनरली हाउसेज जिसमें टू फ्लोर्स हैं वो एक डुप्लेक्स बिल्डिंग है। कैरावैन, कैरावैन क्या होता है? कैरावैन तो रेस्टिंग प्लेस होता है एक जिप्सी पर्सन का, मतलब एक ऐसा पर्सन जो एक प्लेस पर स्टेबल नहीं है, प्लेस टू प्लेस मूव करता रहता है, तो वो होता है कैरावैन। तो कैरावैन एक कार भी होती है, वैनिटी वैन भी कहते हैं इसको। इसके अंदर क्या होता है, उसको इस तरीके से बनाया गया होता है जिसके अंदर एक पर्सन बिल्डिंग की मतलब अपने घर की तरह रह सकता है। उसके अंदर बेड भी होता है, किचन, वॉशरूम वगैरह सब कुछ लगा होता है। तो कैरावैन वो भी होता है, बट कैरावैन एक रेस्टिंग प्लेस है जिप्सी का। अंडरस्टूड? तो बहुत सिंपल सा था, आई होप आपको इसका मीनिंग ऑलरेडी पता था। चलिए आगे देखें हमारे पास सेवेंटी में आज के लिए क्या अवेलेबल है। Group of three powerful people, three powerful people का ग्रुप क्या होगा? ट्रियो, ट्रिटियम, ट्राइवे या ट्रायमवायरेट। तो बताइए क्या होगा? ट्रियो, ट्रियो तो होता है बेसिकली थ्री का ग्रुप और वो होता है ज़्यादातर सिंगर्स का, मतलब ऐसे लोग जो कोई परफॉर्मेंस देने वाले हैं ना, सिंगर्स, डांसर्स, उनका जब थ्री का ग्रुप होगा वो होगा ट्रियो, हमें नहीं चाहिए। ट्रिटियम, ट्रिटियम तो होता है जनरली जिसमें थ्री एलिमेंट्स हो या थ्री एटम्स हो, मॉलिक्यूल्स हो, तो वो भी नहीं, हमें नहीं चाहिए। ट्राइवे भी उसी सेंस में बात आई पावरफुल पीपल की, तो जब ऐसे लोग जिनके पास वास्ट पावर है वो काफ़ी पावरफुल हैं और उन तीनों पावरफुल पीपल का जो ग्रुप होगा वो बनेगा ट्रायमवायरेट। तो इसका करेक्ट आंसर बनेगा डी ऑप्शन, काफ़ी सिंपल सा था, ट्रायमवायरेट इसका करेक्ट आंसर है। चलिए सेवेंटी फर्स्ट देखें, उसमें क्या है हमारे पास। Operation of the dead body after death, किसी भी डेड बॉडी का ऑपरेशन करना डेथ के बाद, वो क्या होगा? क्या वो पोस्टमार्टम होगा, क्या वो ऑर्बिचुअरी होगा, क्या वो होमेज होगा, क्या वो मॉर्ग होगा? बताइए क्या होगा। तो देखिए बात आई मॉर्चुअरी की। मॉर्चुअरी क्या होता है? ये एक प्लेस होती है जहाँ पे डेड बॉडीज़ को रखा जाता है, मॉर्ग और मॉर्चुअरी डेथ में जब तक उनको क्लेम नहीं किया जाता है तो वो मॉर्चुअरी में रहते हैं।
नहीं चाहिए। होमेज, होमेज क्या होता है? जब हम किसी डेथ, डेथ जब कोई एक पर्सन जिसकी डेथ हो चुकी है उसको जब हम रिस्पेक्ट देते हैं ना, वो क्या होता है? वो रिस्पेक्ट देना होमेज होता है, ठीक है। ऑर्बिचुअरी, ऑर्बिचुअरी क्या होता है? एक डेड पर्सन के लिए जो रिटर्न स्टेटमेंट है ना, जो न्यूज़पेपर में दी जाती है रिटर्न स्टेटमेंट, उसकी डिटेल्स जब हम न्यूज़पेपर में उसकी डिटेल्स को प्रोवाइड करते हैं ना कि वो कौन था, कहाँ का रहने वाला था या किन सर्कमस्टांसेस में उसकी डेथ हुई, तो उसको बोलते हैं ऑर्बिचुअरी। जनरली तब होता है जब हमारे पास ना एक अनक्लेम्ड बॉडी आती है और उसकी आइडेंटिफिकेशन के लिए जब हम थोड़ी बहुत डिटेल्स मेंशन करते हैं ना न्यूज़पेपर में, तो वो ऑर्बिचुअरी होता है। करेक्ट आंसर बनेगा पोस्टमार्टम। पोस्टमार्टम में क्या होता है? डेथ के बाद किया गया उसका एग्जामिनेशन, उसमें बॉडी को क्या करते हैं, ऑपरेट करके चेक करते हैं कि उसकी डेथ का एक्चुअल रीज़न क्या था, तो पोस्टमार्टम इसका करेक्ट आंसर होगा। I hope आपको इसमें कोई डाउट नहीं है, बहुत सिंपल सा वर्ड था। चलिए आगे देखें हमारे पास नेक्स्ट में अब क्या है। Not allowing the passage of light, एक ऐसी चीज़ जिसमें से लाइट पास नहीं हो सकती। सिंपल है, बताने की भी नीड नहीं है। आंसर क्या बनेगा? ओपेक। बात है बाकी सभी की। ऑपुलेंट होता है एक ऐसा पर्सन जिसके पास सरप्लस मनी है, एक्सेस ऑफ मनी है, वो ऑपुलेंट है, नहीं चाहिए। बात आई ऑब्लिक की। ऑब्लिक क्या होता है? एक ऐसा एंगल, ना तो वो स्ट्रेट है ना वो पैरेलल है, मतलब समवट इंक्लाइंड प्लेन में, जैसे ऐसा सपोज करो इंक्लाइंड है, वो स्लांटिंग लाइन है, ना तो ये 90 का एंगल है, मतलब ना ये 90 है और ना ये पैरेलल है, मतलब ना तो इन दोनों के बीच में 0 डिग्री का एंगल बन रहा है, ना यहाँ पर 90 का एंगल है, तो एक ऐसा ये एक ऑब्लिक है। बात आई ऑप्टिक की। ऑप्टिक क्या होता है? ऑप्टिक एक सेंस में आप आई से रिलेट करते हैं, सो आई से रिलेट थिंग है ये, इसमें आप लेंसेज की बात कर सकते हो, तो ऑप्टिक वैसा। अगला देखते हैं हमारे पास सेवेंटी थर्ड में क्या है, science regarding principles of classification. जब हम किसी चीज़ को क्लासीफाई करते हैं उसका करेक्ट आंसर क्या होगा? टेक्सीडर्मी में स्किन को हम प्रिजर्व करते हैं, करेक्ट आंसर बनेगा टेक्सोनॉमी। सिंपल सा आंसर था, I hope आपको इसका ऑलरेडी पता था। ये रिपीटेड था तो मैं इसको ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूँगा। चलो सेवेंटी फोर्थ में देखें हमारे पास क्या है। A political leader appealing to pop-, appealing to popular desires and prejudice. एक ऐसा पर्सन जो ना सिर्फ पॉपुलर बिलीव्स को या प्रेजुडाइज को ही फॉलो करता है, मतलब पुरानी मान्यताओं को फॉलो कर रहा है, तो वो क्या होगा? क्या वो एक डिक्टेटर होगा, क्या वो टायरेंट होगा, क्या वो पॉपुलरिस्ट होगा, या वो डेमोगॉग होगा? तो ऑब्वियसली एक ऐसा पर्सन, स्टार्ट करते हैं डिक्टेटर से। डिक्टेटर एक ऐसा पर्सन होता है जो सिर्फ अपनी बात चलाता है, वो पावर को छोड़ना नहीं चाहता, नहीं। टायरेंट उसी सेंस में जो ऑपरेशन बहुत ज़्यादा करता है, जो बहुत ज़्यादा ऑपरेशन करता है, मतलब अपने जो सब्जेक्ट है ना उसके, जो उसके एरिया के लोग हैं, जो उसकी ज्यूरिसडिक्शन में आने वाले लोग हैं, उन सभी पर ना बहुत ज़्यादा वो क्रूअलिटी दिखाता है, मतलब बहुत ज़्यादा ऑपरेशन करता है, दुख दर्द देता है, उनको हार्म पहुंचाता है। पॉपुलरिस्ट जो काफ़ी पॉपुलर ही है, जो इजीली सबका कहना मान जाए, करेक्ट आंसर बनेगा डेमोगॉग, और इसका आंसर भी वही है। मतलब एक ऐसा लीडर जो सिर्फ पॉपुलर डिज़ायर्स, जो पॉपुलर डिज़ायर्स हैं या कुछ ऐसी मान्यताएं हैं जो पहले से चल रही हैं, उन्हीं को अपील करता है तो वो एक डेमोगॉग है। आई होप आप डेमोगॉग है, आपको इसका मीनिंग क्लियर था। चलिए आगे देखिए हमारे पास सेवेंटी फिफ्थ में गया। Enclosed in close spaces, small spaces में जब हम फंस जाते हैं उसको क्या कहते हैं? क्लोसोफोबिया, क्लस्ट्रोफोबिया, क्लॉस्ट्रोफोबिया, लिफ्टोफोबिया। आपको इसका ऑलरेडी पता है, करेक्ट आंसर बनेगा सी ऑप्शन, क्लस्ट्रोफोबिया। इसमें क्या होता है, एक ऐसा पर्सन जब उसको ना डर होता है टाइट स्पेसेस में फंसे रहने का, तो बहुत सिंपल सा था लास्ट वाला, इसका आपको ऑलरेडी पता होगा। तो इसी के साथ अब आपका आज का सेशन यहीं पर ख़त्म होता है। आई होप आपको सीखने को बहुत कुछ मिला होगा। तो अगर इस सेशन में थ्रू आउट आपको कुछ भी सीखने को मिला हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको क्या क्या सीखने को मिला, कितने वर्ड्स थे जिनका आपको ऑलरेडी पता था, कौन से ऐसे थे जो आपके लिए टोटली न्यू थे, और आप अगले वीक मुझसे क्या चाहते हैं वो भी मुझे कमेंट्स में बताना ज़रूर। तो इसी के साथ मैं आज का सेशन यहीं पे कंप्लीट करता हूँ। आई होप आपको कुछ सीखने को मिला हो। तो see you in the next session. Thank you for joining. Bye for now.